studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले डेढ़ साल से आप देख रहे होंगे हमारे देश के पहलवानों के द्वारा Brij Bhushan singh के ऊपर, जो कि बीजेपी की तरफ से एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, इनके ऊपर sexual harassment का केस लगाया गया था, आरोप लगाया गया था। तो इसको लेकर एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है, कल से आप देख रहे होंगे न्यूज चैनल से लेकर हर जगह बताया ये जा रहा है कि फाइनली उनके ऊपर जो चार्जेस हैं वो फ्रेम कर दिए गए हैं। ये खबर आप देख सकते हो, sufficient material against accused number one, court charges BJP's Brij Bhushan. तो इसको थोड़ा सा हम डिटेल में समझेंगे कि एग्जैक्टली इसका मतलब क्या होता है कि जब किसी पर्सन के ऊपर चार्जेस फ्रेम किए जाते हैं तो यहां से क्या होगा आगे, कानून क्या कहता है, कितने साल तक की सजा हो सकती है, ये सारा मामला मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो ऑनलाइन बैच है उसका नया बैच ट्वेंटिएथ ऑफ मे से स्टार्ट हो रहा है। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है, कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो ले पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए दिल्ली की एक कोर्ट ने, अब कोर्ट के बारे में भी मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली राउज एवेन्यू कोर्ट के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। पता ही होगा आपको दिल्ली में ये कनॉट प्लेस है, सर्कल जैसा आपको देखने को मिलता है, उसके पास में ही ये राउज एवेन्यू कोर्ट है, उसके जस्ट बगल में आम आदमी पार्टी का ऑफिस भी है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि रिसेंटली इसको लेकर कुछ विवाद भी हुआ था। यहां पर कोर्ट ने कह दिया था कि जो आम आदमी पार्टी का ऑफिस है उनको शिफ्ट करना पड़ेगा कहीं और, ठीक है। तो ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। तो यहां पर राउज एवेन्यू कोर्ट में एक जो ट्रायल जज हैं उन्होंने फ्रेम किए हैं charges on BJP MP and former wrestling federation of India chief Brij Bhushan Sharan Singh. इनके ऊपर चार्जेस फ्रेम किया गया और चार्जेस क्या क्या है, it is as per Indian Penal Code 1860। इसके अंदर दो सेक्शन है, दैट इज सेक्शन 354 और सेक्शन 354 ए। मैं इसके बारे में डिटेल से चर्चा करूंगा, ये सेक्शन होता क्या है, इसमें सजा कितनी होती है। लेकिन इस दो धाराओं के तहत जो Brij Bhushan singh है उनके ऊपर चार्जेस फ्रेम किया गया है और साथ ही साथ यहां पर क्रिमिनल इंटिमिडेशन का भी चार्जेस फ्रेम किया जा सकता है, वो भी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। खैर सबसे पहला क्वेश्चन यह है कि आखिरकार ये फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस का मतलब क्या है। देखो क्या होता है ना कि सबसे पहले पुलिस कोई भी अगर मान लो कोई कंप्लेन लेकर आता है, कोई भी पर्सन, जैसे रेसलर्स ने कंप्लेन लेकर आया, अब उसमें भी आपको पता है रेसलर्स का कहना है कि हम बहुत लंबे समय से एफआईआर दर्ज कराने की कोशिश कर रहे थे, एफआईआर दर्ज नहीं हो रहा था। लेकिन फाइनली जब क्या है कि पुलिस एफआईआर रजिस्टर करती है तो पुलिस की जिम्मेदारी होती है कि उसको लेकर इन्वेस्टिगेशन करें। तो फिर पुलिस क्या करती है, इन्वेस्टिगेशन करती है, जो भी आरोप लगा है। फिर उसके बाद पुलिस को लगता है कि हाँ इस इन्वेस्टिगेशन में दम है, वो जो पर्सन है उसने कुछ गलत काम किया, अगर पुलिस को लगता है तो फिर पुलिस क्या करती है, ट्रायल कोर्ट के अंदर एक चार्जशीट फाइल करती है। ये चार्जशीट बेसिकली क्या होता है, यहां पर पुलिस कहती है कि देखिए इन धाराओं के तहत इस पर्सन के ऊपर आरोप लगाया जा सकता है। ध्यान से सुनिएगा, मैं कह रहा हूं लगाया जा सकता है, अभी आरोप तय नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहां पर पुलिस क्या करती है, चार्जशीट फाइल करती है ट्रायल कोर्ट के अंदर। तो Brij Bhushan सिंह के केस में क्या हुआ था, पिछले साल फिफ्टींथ ऑफ जून को ही पुलिस ने लगभग 1500 पेज की जो चार्जशीट है वो Brij Bhushan के खिलाफ दर्ज की थी। और यहां पर आप देख सकते हो पुलिस ने अपने चार्जशीट में सेक्शन 354, सेक्शन 354 ए और 354 डी ये सारे चार्जेस लगाए थे। देखिए पुलिस ने लगाए थे, लेकिन अभी ट्रायल कोर्ट ने क्या कहा है, ट्रायल कोर्ट ने कहा है कि हम सेक्शन 354 और 354 ए ये वाले चार्जेस को फ्रेम कर सकते हैं। और फिर देखिए फिर क्या होता है, यहां पर जब पुलिस चार्जशीट फाइल कर देती है ट्रायल कोर्ट के अंदर, तो यहां पर जो ट्रायल जज होता है ना वो डिसाइड करता है, जो जज है वो डिसाइड करता है कि क्या यहां पर प्राइमा फेसाई, मतलब ऊपरी तौर पर देखने से क्या ये चार्जेस सफिशिएंट हैं कि उस पर्सन के ऊपर ट्रायल चलाया जा सकता है। मतलब कि अगर जज को लगता है कि हाँ पुलिस ने ये जो चार्जशीट फाइल की है उस चार्जशीट में ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन ने शायद जुर्म किया होगा, ठीक है, क्राइम किया होगा, तो यहां पर जो ट्रायल जज है वो चार्जेस, फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस का निर्देश दे देता है। तो इसी को कहते हैं फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस। मतलब ध्यान रखिएगा, इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो पर्सन है उसके ऊपर आरोप सिद्ध हो गया है। यहां से दूसरी प्रक्रिया स्टार्ट होती है और वो प्रक्रिया क्या है मैं आपको बताता हूं। यहां पर जजेस एक बार चार्जेस फ्रेम कर देते हैं, उसके बाद यहां पर जो अक्यूज्ड है, जैसे इस केस में Brij Bhushan सिंह जो आरोपी है, उसको प्लीड करना होता है इनोसेंट या फिर गिल्टी। मतलब Brij Bhushan सिंह के ऊपर अब अब मामला गया है, Brij Bhushan सिंह को तय करना होगा कि क्या वो इस जुर्म को कबूलते हैं, मतलब कि क्या उसको एक्सेप्ट करते हैं, या फिर वो अपने आप को कहते हैं कि नहीं मैं इनोसेंट हूं। अब ज्यादातर केस में आपको पता है क्या होता है कि जो आरोपी है वो कहता है कि मैं इनोसेंट हूं। फिर क्या होता है जब वो इनोसेंट, अगर मान लो उसने कह दिया कि हाँ मैं आरोपी हूं, गिल्टी हूं, तो यहां पर फिर जो जज हैं वो अपना फैसला सुनाते हैं कि भाई इतने साल की सजा होगी, ये ये आरोप है, ठीक है। लेकिन अगर वो पर्सन कहता है कि नहीं मैं इनोसेंट हूं, तो फिर यहां पर क्या होता है कि ट्रायल स्टार्ट होता है। और इस ट्रायल में क्या होता है, सबसे पहले क्रॉस एग्जामिनेशन किया जाता है जितने विटनेसेस हैं, मतलब यहां पर जो रेसलर्स हैं वो क्या हैं, वो विटनेस होगा एक तरह से, वो यहां पर आएंगे बोलेंगे कि हाँ ये ये आरोप लगे हैं, ऐसा ऐसा हमने देखा, या फिर जो भी चीजें हैं वो क्रॉस एग्जामिनेशन किया जाएगा Brij Bhushan के लॉयर्स के द्वारा, ठीक है। अब फिर क्या होगा, अल्टीमेटली जो दोनों लॉयर्स हैं वो अपने आर्ग्यूमेंट्स को जज के सामने पेश करेंगे, जज के सामने बताएंगे, Brij Bhushan की तरफ से जो लॉयर्स हैं और साथ ही साथ यहां पर जो रेसलर्स की तरफ से या फिर जो पुलिस है, दिल्ली पुलिस है, उनकी तरफ से जो एडवोकेट हैं वो यहाँ पर जजेस को बताएंगे कि ये ये सारी चीजें हैं। फिर उसके बाद फाइनली जज तय करेंगे कि आखिरकार क्या करना है, ठीक है। फिर जज को फैसला सुनाना होगा कि Brij Bhushan singh सही हैं या फिर गलत हैं, क्या उन्होंने क्राइम किया है या फिर क्राइम नहीं किया है। और अगर यहां पर जज डिसाइड कर देते हैं कि हाँ वो आरोपी है, Brij Bhushan ने ऐसा किया है, तो फिर फाइनली उनको सेंटेंस सुनाई जाती है। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से ये सारी चीजें चलती हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि Brij Bhushan के केस में यहां पर कितने साल तक की सजा सुनाई जा सकती है। मैं फिर से ये चीज कहूंगा, अभी तक आरोप सिद्ध नहीं हुआ है, अभी तक चार्जेस फ्रेम किए गए हैं ट्रायल कोर्ट, ट्रायल, अ, कोर्ट के द्वारा, ठीक है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि ये, ये जो ऑफेंसेस अगेंस्ट वुमेन है वो कौन-कौन से चीजों में आता है। देखो जो आईपीसी है उसके अंदर सेक्शन 354 और 354 ए, ये जो चार्जेस फ्रेम किए गए हैं ये तो है ही है, लेकिन इसके साथ साथ 354 बी से लेकर डी तक ये सारी जो चीजें होती हैं ना, सेक्शंस हैं, they all deal with offences against women. अब सबसे पहला है 354, ये लगाया गया है Brij Bhushan के ऊपर, अ, ये वाला चार्जेस फ्रेम किया गया है। 354 क्या कहता है, देखिए, अगर आप किसी महिला के खिलाफ क्रिमिनल फोर्स का इस्तेमाल करते हैं, आप किसी महिला को असॉल्ट करते हैं नोइंगली कि उसके मॉडेस्टी को आउटरेज किया जा रहा है, मतलब आप किसी महिला के मॉडेस्टी को आउटरेज करते हो तो यहां पर यह सेक्शन 354 के तहत आता है। और अगर ऐसा होता है तो यहां पर आपको 1 साल से लेकर 5 साल तक के बीच में सजा सुनाई जा सकती है। लेकिन क्वेश्चन यहां पर आपके मन में यह भी आना चाहिए कि आउटरेज हर मॉडेस्टी, इसका मतलब क्या हुआ। देखो यहां पर आईपीसी में इसके बारे में डिफाइन नहीं किया गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर 1996 के जजमेंट में कहा था कि women's modesty is her sex, मतलब कि जो हम महिलाओं के मॉडेस्टी की बात करते हैं वो उसका सेक्स होता है। तो यहां पर जो महिला का सेक्स है या फिर जो मॉडेस्टी है उसको आउटरेज नहीं करना चाहिए। तो अगर ये कोई भी पुरुष या कोई भी पर्सन अगर ऐसा करता है तो ये सेक्शन 354 के तहत आता है। एक ये हो गया। फिर Brij Bhushan के ऊपर जो यहां पर सेक्शन 354 ए है वो भी लगाया गया है, तो वो डील करता है विथ sexual harassment. और ये sexual harassment चार तरीके से डिसाइड किए जा सकते हैं, चार एक्ट के थ्रू। चार चीजें क्या है? पहला है जब आप किसी महिला के साथ फिजिकल कांटेक्ट करते हो, अ, यहां पर आप किसी भी प्रकार का सेक्सुअल अब्यूज करते हो, ठीक है। तो पहला अगर ये करते हैं तो वो आपका एक एक्ट हो गया जो सेक्शन 354 ए के तहत आएगा। या फिर अगर आप उसे सेक्सुअल फेवर लेते हो, मतलब आप रिक्वेस्ट करते हो फॉर सेक्सुअल फेवर, ठीक है, ये हो गया। तीसरा है यहां पर जब आप उस महिला को, अ, अ, यहां पर पोर्नोग्राफी दिखाते हो उसके विल के अगेंस्ट, मतलब महिला को जानबूझकर जो, अ, पोर्नोग्राफी सीन्स वगैरह हैं वो सब चीजें अगर आप दिखाते हो। फिर चौथा है यहां पर मेकिंग सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स। तो ये जो चार एक्ट है ना वो सारी चीजें सेक्शन 354।
ए के तहत आती हैं। अब इसमें क्या है कि जो पहला, दूसरा और तीसरा एक्ट है जो मैंने आपको यहां पर बताया, उसके तहत करीब तीन साल तक की सजा हो सकती है और फाइन भी लगाया जा सकता है। और ये जो चौथ, क्योंकि ये जो पहले तीन है ना, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो एक्ट है, ये काफी ज्यादा सीवियर माने जाते हैं, तो तीन साल तक की सजा हो सकती है। और जो चौथा वाला केस है यहां पर मेकिंग सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क, यहां पर एक साल तक की सजा सुनाई जा सकती है। तो ये है आपका 354 और 354 ए जो कि Brij Bhushan singh के ऊपर चार्जेस फ्रेम किए गए हैं। अब इसके अलावा जो मैं आपको बोल रहा था एक स्टार्टिंग में कि क्रिमिनल इंटिमिडेशन का भी चार्जेस फ्रेम किया जा सकता है, ऐसा ट्रायल जज का कहना है। देखो क्रिमिनल इंटिमिडेशन का मतलब क्या होता है कि जब आप किसी को डराते धमकाते हो, जैसे इस केस में मान लो जो अ, महिला रेसलर्स हैं उन्होंने क्या आरोप लगाया था, Brij Bhushan हमें डर, डरा धमका रहे हैं। जब आप उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हो, आप, आप उनके प्रॉपर्टी को जला देते हो, इस तरह की जो चीजें होती हैं वो क्रिमिनल इंटिमिडेशन के तहत आती हैं। और ये सब कुछ 506 के अंदर है कि यहां पर कितने समय की सजा सुनाई जा सकती है, तो दो साल तक की सजा इसमें भी सुनाई जा सकती, दो साल अ, अ, सजा सुनाई जा सकती है। और अगर आप किसी को हर्ट करते हो जानबूझकर, उसके प्रॉपर्टी को जलाते हो, तो यहां पर सात साल तक की भी सजा सुनाई जा सकती है। तो ये सब कुछ इसके अंदर आता है। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। तो कल से ये जो खबर आ रही थी यहाँ पर चार्जेस फ्रेम किए गए हैं, तो इसको लेकर जैसे साक्षी मलिक उन्होंने रिएक्ट किया और कहा कि this is first step towards victory. उन्होंने दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट का ये स्वागत किया है। आपका क्या सोचना है इसको लेकर कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम सोसाइटी की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो कि स्वामी दयानंद, अ, उन, उनके, उनका जो है स्वामी दयानंद, अ, का जो थॉट था, कॉन्सेप्ट था, उनमें से दो स्टेटमेंट यहां पर दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे ऑनलाइन बैच लेना चाहते हैं या फिर ऑफलाइन, ऑफलाइन हमारा दिल्ली के करोल बाग में स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मे से। You can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time. Till then, thank you very much. See you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।